जय श्री कृष्णा। आइए जानते हैं holika dahan sampurn pujan vidhi। Hindu पंचांग के अनुसार हर साल फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को holika dahan मनाया जाता है। holika dahan के अगले दिन होली मनाई जाती है। इस साल holika dahan के लिए कम समय तक ही शुभ मुहूर्त रहने वाला है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार holika dahan प्रदोष काल सूर्यास्त के ठीक बाद की अवधि के दौरान किया जाना सबसे शुभ माना जाता है। इस बार होली कब है, holika dahan का शुभ मुहूर्त क्या है, holika dahan पूजा सामग्री और विधि क्या है, आइए जानते हैं। माना जाता है कि होली के दिन होलिका पूजा करने से हर तरह के भय पर विजय प्राप्त की जा सकती है। होलिका पूजा में शक्ति, समृद्धि और धन प्रदान होती है। ऐसा माना जाता है कि होलिका की रचना सभी प्रकार के भय को दूर करने के लिए की गई थी। माना जाता है कि इस दिन होलिका नाम की राक्षसी का अंत हुआ था और इस दिन प्रहलाद की पूजा की जाती है। धार्मिक ग्रंथों में holika dahan से पहले होलिका पूजा का सुझाव दिया गया है। holika dahan हिंदू पंचांग में परामर्श करके उचित समय पर करना चाहिए। holika dahan सही समय पर करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि गलत समय पर करने से दुर्भाग्य और कष्ट हो सकता है। अपने शहर के लिए holika dahan का उपयुक्त समय जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पूजा के लिए निम्नलिखित सामग्री या सामग्रियों का उपयोग किया जाना चाहिए। एक कटोरी पानी, गाय के गोबर से बनी माला, रोली, चावल जो टूटे नहीं है, जिसे संस्कृत में अक्षत भी कहा जाता है, अगरबत्ती और धूप जैसी सुगंध, फूल, कच्चे सूती धागे, हल्दी के टुकड़े, मूंग की साबुत दाल, बतासा, गुलाल पाउडर और नारियल, साथ ही गेहूं और चना जैसी ताजी फसलों के पूर्ण विकसित अनाज को पूजा सामग्री में शामिल किया जा सकता है। जिस स्थान पर होलिका रखी जाती है उस स्थान को गाय के गोबर और गंगा के पवित्र जल से धोया जाता है। बीच में एक लकड़ी का खंभा रखा जाता है और गाय के गोबर से बने खिलौनों की माला या माला से घिरा होता है।
जिसे गुलारी, भरभोलिए या बड़कुला के नाम से जाना जाता है। आमतौर पर गाय के गोबर से बनी होलिका और प्रहलाद की मूर्तियों को ढेर के ऊपर रखा जाता है। होलिका ढेर को गाय के गोबर से बने ढाल, तलवार, सूरज, चांद, तारे और अन्य खिलौनों से सजाया जाता है। holika dahan के दौरान प्रहलाद की मूर्ति निकाली जाती है। साथ ही गाय के गोबर के चार मन के अलाव से पहले सुरक्षित रख लिए जाते हैं। एक पितरों के नाम पर, दूसरा भगवान हनुमान के नाम पर, तीसरा देवी शीतला के नाम पर और चौथा परिवार के नाम पर सुरक्षित रखा जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार holika dahan 7 मार्च को होगा। इसके साथ ही 8 मार्च को होली खेली जाएगी। holika dahan का शुभ मुहूर्त शाम छह बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर इक्यावन मिनट तक, अवधि 2 घंटे 27 मिनट तक। आइए जानते हैं पूजा विधि। पूजा की सारी सामग्री एक प्लेट में रख लें। पूजा थाली के साथ एक छोटा सा पानी का बर्तन रखें। पूजा स्थल पर इस तरह बैठ जाएं कि या तो पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठ जाएं। अब दाहिने हाथ में जल, चावल, फूल और कुछ पैसे लेकर संकल्प लें। अब दाहिने हाथ में फूल और चावल लेकर भगवान गणेश का स्मरण करें। भगवान गणेश की पूजा करने के बाद देवी अंबिका का स्मरण करें। एक फूल पर रोली और चावल लगाकर अंबिका देवी को सुगंध के साथ अर्पित करें। अब मंत्र का जाप करते हुए भगवान नरसिंह का स्मरण करें। एक फूल पर रोली और चावल लगाकर भगवान नरसिंह को सुगंध के साथ अर्पित करें। अब भक्त प्रहलाद का स्मरण करें और एक फूल पर रोली और चावल लगाकर भक्त प्रहलाद को सुगंध सहित अर्पित करें। अब होली के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो जाएं और अपनी मनोकामना पूरी करने का निवेदन करें। होलिका को चावल, सुगंध, फूल, अटूट मूंग की दाल, हल्दी के टुकड़े, नारियल और भरभोलिए गाय के सूखे गोबर से बनी माला, जिसे गुलारी और बड़कुला भी कहा जाता है, अर्पित करें। होली की परिक्रमा करते समय कच्चे सूत के 3, 5 या 7 फेरे बांधे जाते हैं। इसके बाद होलिका की ढेरी के सामने जल की कलश खाली कर दें। उसके बाद holika dahan किया जाता है। आमतौर पर holika dahan के लिए सार्वजनिक अलाव की अग्नि को घर लाया जाता है। उसके बाद सभी पुरुष रोली का शुभ चिन्ह धारण करते हैं और बड़ों से आशीर्वाद लेते हैं। लोग होलिका की परिक्रमा करते हैं और अलाव में नई फसलें चढ़ाते हैं और उन्हें भूनते हैं। भुने हुए अनाज को होलिका प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। अगली सुबह गीली होली के दिन अलाव की राख को इकट्ठा किया जाता है और शरीर पर लगाया जाता है। भस्म को पवित्र माना जाता है और माना जाता है कि इसे लगाने से शरीर और आत्मा शुद्ध हो जाती है। अलाव की राख के प्रयोग से ज्योतिषी कई उपाय बताते हैं।